एलोवेरा को इस तरीके से फेस पे लगाएंगे तो मिलेगा दाग धब्बे से छुटकारा, स्किन टाइट होगा, ग्लो करेगा, आपके फेस पे निखार आएगा। हेलो एवरीवन, आज प्लांट वाला एलोवेरा से एक ऐसी रेमेडी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। चाहे आपका स्किन कितना भी काला हो गया है, डार्क स्पॉट हो गया है, या तो बहुत सारे फेस पे दाग हो गए हैं, पिंपल्स के निशान हो गए हैं और उसे आपको ठीक करना है, तो इस तरीके से फ्रेश एलोवेरा का यूज करेंगे तो ये सारा स्किन प्रॉब्लम आपके फेस से दूर हो जाएगा। बहुत सारे लोगों का ये शिकायत होता है कि उनके फेस पे फ्रेश एलोवेरा सूट नहीं करता है। तो फ्रेंड, इस तरीके से अगर आप फ्रेश एलोवेरा का यूज करते हैं, जो प्लांट वाला एलोवेरा होता है, तो आपके स्किन को सूट भी करेगा और आप यूज भी करना शुरू कर देंगे। हमारे घर में प्लांट वाला एलोवेरा होता है पर उसे हम यूज ही नहीं कर पाते हैं क्योंकि स्किन को सूट ही नहीं करता है। तो इसका रीज़न क्या है, आप लोग गलत तरीके से फ्रेश एलोवेरा का यूज करते हैं जिसके वजह से आपके स्किन को सूट नहीं करता है। एक बात मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ, पहले मेरे भी फेस पे जब मैं लगाती थी फ्रेश एलोवेरा तो सूट नहीं करता था, स्किन रेड भी हो जाता था और बहुत सारे दाना भी निकलने लगता था, यहाँ तक कि फेस पे खुजली भी होती थी। लेकिन उसे मैं गलत तरीके से यूज करती थी। लेकिन जब से मुझे पता चला है ये तरीका, इस तरीके से मैं अपने फेस पे बहुत ज़्यादा यूज करती हूँ और स्किन को कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, कोई दाना नहीं निकलता है। तो आज सीक्रेट मैं बताने वाली हूँ, इस तरीके से फ्रेश एलोवेरा यूज करिए। मैं गारंटी आप लोग को दे रही हूँ कि हंड्रेड परसेंट आपके फेस पे एलोवेरा सूट करेगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए इस रेमेडीज को बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए आपको ले लेना है फ्रेश एलोवेरा का पल्प, इसे निकाल लेना है अच्छे से। आप इसके जगह पे मार्केट वाला जेल भी ले सकते हैं, पर मैं यही बोलूँगी कि फ्रेश एलोवेरा से इस रेमेडीज को तैयार करिएगा। तो एक से डेढ़ चम्मच एलोवेरा का जेल निकाल लेना है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कि कितना आसानी से मैं इसे निकाली हूँ। बहुत सारे लोग इसका जेल निकाल भी नहीं पाते हैं। तो मेरे वीडियो को आप लोग देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छी जानकारी मिलेगी। अब इसमें आपको क्या मिक्स करना है, कैसे तैयार करना है, वो भी वीडियो में आगे आप लोग को पता चलने वाला है। उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ फ्रेंड, बहुत मेहनत से वीडियो आप लोग के लिए बनाती हूँ, तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक आप लोग कर दीजिए। तो एक से डेढ़ चम्मच फ्रेश एलोवेरा का पल्प है, इसमें आपको डाल देना है एक चम्मच कॉफ़ी का पाउडर। कॉफ़ी का पाउडर अगर इस तरीके से आप यूज करते हैं फ्रेंड, तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा आप उतना सोच भी नहीं सकते हैं। जो पार्लर में जाकर आप महंगे से महंगे फेशियल कराते हैं, ट्रीटमेंट कराते हैं, उससे कई गुना अच्छा निखार आपके फेस पे आएगा अगर कॉफ़ी और एलोवेरा को आप इस तरीके से लगा लेते हैं अपने फेस पे। तो अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है पर कोई बात नहीं, इतना तो मेहनत आप लोग अपने स्किन के लिए कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें आपको डाल देना है हल्दी। मैं वाइट टर्मरिक ले रही हूँ, आप किचन का भी ले सकते हैं, ठीक है।
तीसरी चीज़ आपको इसमें ले लेना है एक चम्मच भर के बेसन, जो चने का दाल होता है उसका बेसन आपको ले लेना है। आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच बेसन ली हूँ। अब इन सभी को अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। इसमें कुछ और मिलाना बाकी है, वीडियो पर बने रहिए आप लोग, स्किप मत करिएगा। अगर आपके फेस पे बहुत सारा स्किन प्रॉब्लम दिखना शुरू हो गया है, आपके फेस पे बहुत सारा झुर्रियाँ की प्रॉब्लम हो गई है, स्किन पूरी तरह से लूज हो रहा है, तो आपके फेस पे हर तरह से काम करने वाला है, ठीक है। अब इसमें आपको डाल देना है एक से डेढ़ चम्मच टमाटर का रस। टमाटर के रस में विटामिन सी पाया जाता है जो कि फेस के काले दाग धब्बे को हटाने में मदद करता है। अब इसे अच्छे से स्पून से मिक्स कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं पाँच से छः मिनट लगेगा आपको मिक्स करने में। जो फ्रेश एलोवेरा होता है उसमें जब हम कुछ भी डालते हैं तो मिक्स नहीं होता है, इसलिए बहुत सारे लोग आलस करते हैं, फ्रेश एलोवेरा का यूज नहीं करते हैं। पर फ्रेंड ये हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं होता है और थोड़ा सा मेहनत तो आप अपने स्किन के लिए कर ही सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है, केमिकल फ्री है और आपके फेस पे गजब का रिजल्ट भी आएगा। तो इतना तो कर सकते हैं, आपका एक पैसा खर्चा भी नहीं होगा। तो फेस पैक बन गया है, चलिए देख लेते हैं लगाना कैसे है। हर कोई खूबसूरत और glowing skin चाहता है, लेकिन उसके लिए नेचुरल चीज़ों का यूज नहीं करता है। बहुत सारा मेकअप हम अपने फेस पे लगाने लगते हैं, क्रीम का यूज करते हैं, नाइट क्रीम, डे क्रीम, पता नहीं क्या क्या हम अपने फेस पे लगा लेते हैं सिर्फ निखार लाने के लिए। पर मैं आप लोग से एक चीज़ बोलना चाहती हूँ फ्रेंड, उसमें होता है बहुत सारा केमिकल। एक आध घंटा के लिए आपके फेस पे निखार आ सकता है, पर वो आपके स्किन को पूरी तरह से डैमेज कर देता है, स्किन का पूरी तरह से बैंड बजा देता है। तो अगर आप अपने फेस पे निखार चाहते हैं तो नेचुरल निखार लाइए, नेचुरल चीज़ों का यूज करके। घर के जो चीज़ें होते हैं वो बिल्कुल केमिकल फ्री होता है, तो घर का चीज़ें यूज करिए, अपने हाथों से पैक बनाइए, कोई भी क्रीम बनाइए और उसे यूज करिए। मार्केट वाला केमिकल से जितना ज़्यादा दूरी बनाएंगे, अपने फेस को बचाएंगे, उतना आपका फेस लंबे समय तक खूबसूरत और यंग दिखेगा।
और जो भी रेमेडी मैं शेयर करती हूँ बिल्कुल नेचुरल होता है और आपके किचन में आसानी से मिल जाता है।
तो इस तरीके से पूरे फेस पे अच्छे से पैक लगा लेना है, लगा कर इसे छोड़ देना है आपको पंद्रह से बीस मिनट के लिए, और उसके बाद मैं आप लोग को बताती हूँ कि क्या करना है। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं इतना टाइम छोड़ने के बाद ये पैक ड्राई नहीं हुआ है, तीस से पैंतीस परसेंटेज सूख गया है। तो अभी मैं क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रही हूँ। मतलब कि क्या ही मैं बोलूँ फ्रेंड, इतना गजब का रिजल्ट आता है जब इस पैक को मैं अपने फेस पे लगाती हूँ। स्किन को पूरी तरह से पॉलिश कर देता है, इतना ज़्यादा लाइट कर देता है कि जब आप इसे यूज करेंगे तो आपको खुद यकीन होगा। मेरे कहने पर आप लोग को शायद विश्वास नहीं होगा, जब आप इस रेमेडी को यूज करेंगे तो आपको खुद यकीन होगा कि किस तरीके से फेस पे काम करता है।
तो आप ऐसे ठंडे पानी से भी फेस को धुल सकते हैं, पर मैं क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रही हूँ, क्योंकि रिजल्ट दिखाना भी ज़रूरी होता है, वैसे आप लोग विश्वास ही नहीं करते हैं। तो इस तरीके से क्लीन कर रही हूँ, आप लोग रिजल्ट देख सकते हैं। जहाँ से मैं इस पैक को हटा रही हूँ, सिर्फ पंद्रह बीस मिनट ही अपने फेस पे रखी थी और उतने देर में फेस का क्या हाल किया है, मतलब स्किन को पूरी तरह से ब्राइट कर दिया है। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ, ट्राई तो बनता है, एक बार ट्राई आप लोग करिएगा और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि आपके फेस पे कैसा निखार आया है, कैसा आपको रिजल्ट मिला है। अगर आपके घर में शादी है, उसके लिए आप अपने स्किन को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो इस पैक को वीक में तीन से चार बार लगाया करिए। आपके फेस पे जो रिजल्ट आपको दिखेगा, आपको शादी के टाइम पे फेशियल कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका स्किन पूरी तरह से टाइट होगा, ग्लो करेगा। जो स्किन लूज हो गया है, स्किन आपका टाइट होने लगेगा। फेस को अच्छे से धुल लेना है, उसके बाद से पूरे फेस पे मॉइस्चराइज़र लगा लेना है, क्योंकि इस टाइम विंटर है और कुछ हम अपने फेस पे नहीं लगाएंगे तो स्किन ड्राई भी हो सकता है, ठीक है। तो पूरे फेस पे लगा लीजिए। मैं एलोवेरा जेल लगा रही हूँ, आपके स्किन को जो सूट करता हो आप लोग लगा सकते हैं। स्किन को ऐसे नहीं छोड़ना है, चाहे आपका स्किन नॉर्मल है, ड्राई है, जो भी टाइप का स्किन है, फेस पे मॉइस्चराइज़र लगाना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड, आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पर वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड, छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मेरा कोई भी वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड और फैमिली में ज़रूर शेयर करें, ताकि मेरा भी थोड़ा सा हेल्प हो जाए। आप लोग के लिए मैं बहुत मेहनत करती हूँ, अच्छी से अच्छी वीडियो शेयर करती हूँ। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।